हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो jac board class 8, 9 और 11 का भी एग्जाम डेट आ चुका है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को class 8, 9 और 11 का Exam routine बताने वाला हूं। वीडियो के साथ बने रहिएगा। बहुत ही इंतजार था Exam routine का, काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे एग्जाम कब होगा, कब होगा, कब होगा। Finally exam date, exam routine आ चुका है। तो चलिए हम लोग पहले class 8 का देख लेते हैं, उसके बाद क्लास 9 का देखेंगे, फिर क्लास 11 का देखेंगे। तो देखिए, झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची कक्षा 8 की परीक्षा 2023 के संबंध में आवश्यक सूचना विज्ञप्ति 18, विज्ञप्ति 18 में class 8 का दिया गया है। तो हम लोग इसको चलिए पढ़ लेते हैं। तद्वारा झारखंड राज्य के सभी कोटि के विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों, छात्र एवं संबंधित पदाधिकारियों को सूचित किया जाता है कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड रांची के निर्देशानुसार कक्षा 8 की परीक्षा ओएमआर सीट के माध्यम से आयोजित की जाएगी। उक्त के आलोक में परिषद द्वारा निम्नलिखित कार्यक्रम के अनुसार निर्धारित परीक्षा केंद्र पर आयोजित किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, जो आप लोगों का एग्जाम होगा, मैं कई बार आप लोगों से कहा हूँ, फिर भी आप लोगों को डाउट रहता है। ओएमआर सीट पर एग्जाम होगा, सिर्फ एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जाएगा, सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा। आगे देखिए, क्लास 8, कक्षा 8 की परीक्षा 2023 कार्यक्रम 13/4/2023, यानी कि 13 अप्रैल 2023 को आप लोगों का एग्जाम होगा। फर्स्ट सिटिंग में देखिए आप लोगों का पेपर 1 होगा, सेकेंड सिटिंग में पेपर 2। मैंने ब्लू प्रिंट ऑलरेडी आप लोगों के लिए बना रखा है class 8, 9, 11 के लिए। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से ब्लू प्रिंट देख लीजिएगा किस तरीके से आप लोगों का एग्जाम होगा। ओके, तो देखिए फर्स्ट सिटिंग पौने दस से 1 बजे तक होगा, सेकेंड सिटिंग 2 बजे से सवा पाँच बजे तक होगा। फर्स्ट पेपर में आप लोगों का लैंग्वेज पेपर रहेगा, हिंदी, इंग्लिश एवं अतिरिक्त भाषा जैसे कि संस्कृत, उर्दू, बांग्ला, ये सब। और पेपर 2 में आप लोगों का मैथ, साइंस और सोशल साइंस का एग्जाम होगा। I hope इतना समझ में आ गया होगा कि class 8 का सिर्फ एक ही दिन में पूरा सब्जेक्ट का एग्जाम हो जाएगा। 13 अप्रैल को फर्स्ट सिटिंग में लैंग्वेज पेपर, सेकेंड सिटिंग में आप लोगों का मैथ, साइंस, सोशल साइंस होगा। और देखिए 50 अंक के बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पर देखिए, इस परीक्षा में प्रत्येक विषय से 50 अंकों के बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। 100 अंकों का आंतरिक मूल्यांकन विद्यालय स्तर पर किया जाएगा। 100 अंक पूरा सब्जेक्ट को मिलाकर, ओके, पूरा सब्जेक्ट को मिलाकर, और एक सब्जेक्ट आप लोगों का 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा एक सब्जेक्ट से, इसको ध्यान में रखना है। और यहाँ पर देखिए आगे, सभी विद्यालय प्रधान से अनुरोध है कि कक्षा 8 की परीक्षा 2023 का प्रवेश पत्र दिनांक 6/4/2023 से परिषद के website W W W dot jac dot Jharkhand dot gov dot in slash jac slash से डाउनलोड कर संबंधित छात्र छात्राओं को हस्तगत कराना सुनिश्चित करेंगे। आंतरिक मूल्यांकन के अंकों की प्रविष्टि परिषद वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन कराई जाएगी। आंतरिक मूल्यांकन के अंकों की ऑनलाइन संधारण की तिथि बाद में प्रकाशित की जाएगी। बाद में डेट बताया जाएगा कि आंतरिक मूल्यांकन का मार्क्स कब भेजना है। तो क्लास 8 का फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, सिर्फ एक दिन एग्जाम होगा पूरा सब्जेक्ट का, paper 1, paper 2, paper 1 sitting 1 में होगा, सिटिंग 2 में पेपर 2 होगा और हर एक सब्जेक्ट से 50-50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एमसीक्यू ओएमआर सीट पर एग्जाम होगा, ऑब्जेक्टिव परीक्षा लिया जाएगा आप लोगों का। अब देखिए class 9, jac board class 9 का exam date, Jharkhand academic council Ranchi वर्ग नवम परीक्षा 2023 के संबंध में आवश्यक सूचना विज्ञप्ति 20, विज्ञप्ति 18, 18 जो है वो क्लास 8 के लिए है, 19 विज्ञप्ति आप लोगों का क्लास 11 के लिए है और विज्ञप्ति 20 क्लास 9 के लिए है। तो यहाँ पर देखिए सब यहाँ पर दिया गया है, इसको आप पढ़ सकते हैं। और चलिए मैं एक बार इसे भी जल्दी जल्दी पढ़ दूँ। देखिए, एतद् द्वारा झारखंड राज्य के सभी कोटि के विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों, छात्रों एवं संबंधित पदाधिकारियों को सूचित किया जाता है कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड राज्य के निर्देशानुसार नवम वर्ग की परीक्षा सिर्फ 5 अनिवार्य विषयों में ओएमआर सीट के माध्यम से आयोजित की जाएगी। सिर्फ 5 सब्जेक्ट का आप लोगों का एग्जाम होगा क्लास 9 वालों का। आगे देखिए, उक्त के आलोक में परिषद छात्र छात्रा द्वारा चयनित 5 अनिवार्य विषय भाषा 1, भाषा 2, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, टोटल 5 सब्जेक्ट। भाषा 1 आप लोगों का हिंदी हो सकता है, भाषा 2 आप लोगों का इंग्लिश हो सकता है, फिर गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान का ही एग्जाम होगा। ठीक है, अब यहाँ पर आप पूछिएगा संस्कृत का एग्जाम होगा कि नहीं, तो संस्कृत का एग्जाम नहीं होगा। एडिशनल सब्जेक्ट, ठीक है, संस्कृत का मैं नहीं बोल रहा हूँ, मैं एडिशनल सब्जेक्ट का नहीं बोल रहा हूँ, एडिशनल सब्जेक्ट का एग्जाम नहीं होगा। आगे देखिए कि परीक्षा निम्नलिखित कार्यक्रम के अनुसार निर्धारित परीक्षा केंद्र पर आयोजित की, किया जाएगा एवं परीक्षा के उत्तीर्णता के लिए उक्त 5 विषयों में से 4 विषयों में उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। किसी भी 4 सब्जेक्ट में आप लोगों को पास होना है तब भी आप पास होइएगा, नहीं तो आप फेल हो जाइएगा। आगे देखिए, इस परीक्षा में प्रत्येक विषय से 40 अंकों के बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे एवं 10 अंकों का आंतरिक मूल्यांकन विद्यालय स्तर पर किया जाएगा। क्लास नाइन में, क्लास 9 में 40 क्वेश्चन पूछा जाएगा हर एक सब्जेक्ट से और बहुविकल्पीय होगा। इसमें भी एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जाएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा। क्लास 9 वाले ध्यान दीजिए और क्लास 8 वालों का भी ऑब्जेक्टिव होगा। बस अंतर ये है क्लास 8 में 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा और क्लास 9 में सिर्फ 40 क्वेश्चन पूछा जाएगा हर एक सब्जेक्ट से। और जो एडमिट कार्ड है वो आप लोगों को 5 अप्रैल को जो है स्कूल तरफ से डाउनलोड करके आप लोगों को दिया जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं क्लास 9 का जो Exam routine है। 11/4/2023 को सिटिंग 1 में आप लोगों का कुछ नहीं होगा। फिर सिटिंग 2 में पेपर 1 होगा। पेपर 1 में हिंदी ए, हिंदी बी या इंग्लिश हो सकता है, ठीक है, हिंदी ए, हिंदी बी और इंग्लिश। उसके बाद देखिए 12/4/2023 यानी कि 12 अप्रैल को फर्स्ट, यहाँ पर देखिए सेकेंड पेपर, फर्स्ट सिटिंग में सेकेंड पेपर होगा और ये होगा मैथ एवं साइंस का, ठीक है। 12 अप्रैल को साइंस और मैथ का एग्जाम होगा फर्स्ट सिटिंग में। सेकेंड सिटिंग में होगा social science and other language if any, अगर अदर लैंग्वेज है तो होगा आप लोगों का सेट, सेकेंड सिटिंग में। जो अदर लैंग्वेज लिखा हुआ है यहीं पर संस्कृत, उर्दू, बांग्ला ये सब है, ठीक है। तो यही है आज का क्लास 9 का रूटीन। और देखिए 15 मिनट का अतिरिक्त समय आप लोगों को दिया जाएगा प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए। तो यही है class 9, jac board class 9 का Exam routine. 2 दिन आप लोगों का एग्जाम होगा, 11 अप्रैल और 12 अप्रैल को। तो चलिए अब देखते हैं क्लास 11 का। देखिए क्लास 11 विज्ञप्ति संख्या 19, झारखंड एकेडमिक काउंसिल वर्ग 11वीं की परीक्षा 2023 के संबंध में आवश्यक सूचना। तो यहाँ पर देखिए आप जिस भी स्ट्रीम से हैं, आप जिस संकाय से हैं, यहाँ पर देख लीजिएगा, आप स्क्रीनशॉट करके रख लीजिए। साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स सबका यहाँ पर दिया हुआ है। और अगर आप खुद से इस रूटीन को पढ़ना चाहते हैं या डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा सभी क्लास का, class 8, 9, 11 आप लोग आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। I hope आप लोगों को अब दिक्कत नहीं होना चाहिए कि कब एग्जाम होगा और टेंशन नहीं होना चाहिए। और जोर शोर से तैयारी कीजिए जितना हो सके। और इसका मॉडल क्वेश्चन बहुत ही जल्द आने वाला है, class 8, 9, 11 का बहुत जल्द मॉडल क्वेश्चन आ जाएगा। तो मॉडल क्वेश्चन आ जाएगा तो आप पूरा मॉडल क्वेश्चन को अच्छी तरीके से रट लीजिएगा। मॉडल क्वेश्चन से काफ़ी सारा क्वेश्चन फाइनल एग्जाम में आता है। आप लोगों का तैयारी कैसा चल रहा है कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन ऑल पर क्लिक कीजिएगा ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे ताकि उनको भी एग्जाम डेट के बारे में पता चल सके। Thank you for watching my video, have a good day.